मैं आज सदन को बताना चाहता हूँ कि जब हिंदु तुकी बात होती है तब अटल जी की वो पंतिया याद आती है हिंदू तन्वन हिंदू जीवन रगरग हिंदू मेरा परिचय मैं आदि पुरुस्दिर भैता का बर्दान लिये आया भूपर पहपी कर सब मरते आये मैं अमर हुआ तो विस्पीकर मुझको मानों में भैद नहीं मेरा अंतर अस्तल है विशाल जक्के ठुकराएं लोगों को लो मेरे घर का घुलाद्वार अपना सब कुछ हूँ लुटा चुका फिर भी अक्षय है धनागार मेरा हीरा पाकर जोतित परकियों का वह राज मुकु है यान्य हिंदू strategically मेरा च चाहा है मैने करलू जक्को गुलाब मैंने तो सदा सिखाया है करना निजके मन को गुलाब गोपाल राम के नामों पर मैंने कब अथ्य चार किया अब दुनिया को हिंदू करने घर घर नरसंधार किया भुभाद नहीं शट सत्सत मानें जीतने का निस्टाए हिंदु तनमन हिंदु जीवन रग रग हिंदु मेरा परिचय ये हिंदु तुह हैं और आपने हिंदु को हिंदु समाद को हिंदुस्तान को आपने बदनाम करने की कोशिस किया है आदर्णी अध्यक्ष भोग है है पिछले साल में मान्नी नरेंद्र काम किया है ये यदि वह कहो कि मोधी जी तभी वह मुम्कीन है और वो काम की शुरुवात नहीं बलकि डिलिवरी हुई जिन्हें पूरा करना ही असंभाव लगता था मोदी जी है तब यो गुंजाइज भी अभी भी बनी है कश्मीर में मोदी जी ने संभव को संभव कर दिया यह वो काम है चीन को भी पिछे छोड़ दिया दुनिया का आठवा जूबा कहा जा रहा है ऐसा काम बड़े पड़ोसी देश भी कही मुकाबले में नहीं है जम्मू क कश्मीर में कैसा प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो चुका है जिसकी धभक पूरी दुनिया में सुनाई दे रही है अध्यक्ष मखडे कश्मीर का वो चिनाब करेलmetroाख बुकर तियार है पहले से नारे लगाते रहे है हम कहते थे कश्मीर से कंञ्या कुमारी है किन्तु शार्थक करने का काम माननी नरेंद्र मोधी जी ने किया, दुनिया का सबसे उचा चिनाब, रेलवे ब्रिज, यूएस, बियारेल, याने उधंपुर, स्रीनगर, बारा मुलाले, रेललेंड, ये प्रोजेक्ट जिसके निर्माण पर पूरी दुनिया की निगाह थी, म 369 मिटर है, पुल एफिल टावर से भी 35 मिटर उचा है, जहां लोग फोटे खिचाने जाते और बड़ा नाम लेते हैं, उससे भी 35 मिटर उचा है, हमारे देश के कुतुब मिनार से ये पांच गुना है, माननी अध्यक्ष मोधे, मोधी जी ने हर मुश्किल को संभव किया ह है, ठीक वैसे ही, जैसे कोरोना काल में, महामारी में, अंतराष्टी विमारी पर पूरी दुनिया, जी में बस दो मिनट में खतम करता है, त्राही त्राही बची थी, विदेश के लोग कहते थे कि भारत में इतनी बड़ी आबादी है, क्या होगा, किन्तों इस कोरोना के और वैक्सिन का निर्मार ही नहीं किराया, संसाधन मुहया किराए, लेट के विज्यानिकों को प्रौसाहिद दके रहे, डेश में तीन सो करोड से अधिक डोज, लोगों को वैक्सिन मुहया किराया, इतना ही नहीं, दुनिया के देशों को भी, सब प्रकार के उन्होंने किरियाड को नहीं छोड़ा अध्यक्ष महदे उस तरब बैठ्य वाले नहीं चाहते यह चाहते नहीं थे यह वेक्षिन भारत में दिर्मित हो अर यह तो फाइजर की वकालत कर रहे थे विदेशी कंपनियों की वकालत कर रहे थे Central Vista का भी ये निर्मार नहीं चाहते थे ये GST का कलेक्शन नहीं चाहते थे ये dirty politics इनके रक्त में है मानने प्रधान मंत्री जी हार नहीं मानने वालों मैंसे है उन्होंने के त्रियोदों को दूर किया नए oxygen plant मुप्त में टीका करन oxygen rail ने ताकत दी नए ventilator का निर्मार नए hospital का निर्मार देश में कोविट टेस्टिंग सेंटर एक हुआ करता था हजारों कोविट सेंटर इस्थापित किये पीपी कितने ही बनता था आज हम largest producer हुए oxygen express चलाए corridor बनाया गया airport ने tanker lift किये cryogenic से लाने की बात की गई और इसमें PM care fund की बहुत महत्त प्रण भूमिका रही माननी अध्यक्ष महदे 80 करोड लोगों को मुप्त अनास देने का काम किया कहां तो तैथा मैं ये कहूंगा कि आज जिस प्रकार से गरीबों की ये केवल चर्चा करते रहे केवल चर्चा करते रहे किन्तु ये गरीबों की मजदूरों की और अंचोदय की ये कोई सरकार हुई तो माननी प्रधान मंत्री नरेंट्र मोदी जी की सरकार हुई जिस पर आज देश पुरा गर्व कर रहा है आपने मुझे आउसर दिया इतने ही कहते हुए स्कारिची ने खुट करता हुए इतने दिया को अपने मुझे एऊसर दिया आपका मैं बहुत बहुत अभारियो श्री कल्यान बनर जी जि कैजा